पर व्यू लेते हैं और आज हमारे साथ हैं दिग्गज एक्सपर्ट बाजार के Swastika Investmart के Girish Sodani. गिरीश जी, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए, स्वागत है आपके et now swadesh पर। गिरीश जी, RBI policy के बाद हमने देखा कि जिस तरह से इंक्रीमेंटल सीआरआर लगाने का फैसला किया गया, हालांकि एक महीने के बाद फिर से समीक्षा होगी और ये आ, साफ है कि ये अस्थायी मेजर है, टेम्पररी है, बट बाजार फिर भी थोड़ा सा निराश है क्योंकि महंगाई का अनुमान है उसको भी RBI ने रिवाइज कर दिया एफ वाई ट्वेंटी फोर के। आप किस तरह से बाजार की चाल यहां पर से देख रहे हैं और आ, कितना नेगेटिव मान के चल रहे हैं RBI ने जो इंक्रीमेंटल सीआरआर लगाया है?
देखिए, अगर हम प्रोस्पेक्ट्स पे बात करें तो ये बहुत short term gain, short term losses की कैलकुलेशंस के तौर पे देखा जाए तो बाजार में वैसे होना चाहिए था, क्योंकि ऑलरेडी एक महीने के बाद इसका एक वापस रिव्यू होने वाला है। तो ये बहुत इमीडिएट इफेक्ट था कि बाजार को एकदम ही ऐसा शॉकिंग मिला कि महंगाई दर बढ़ा दी, इंक्रीमेंट सीआरआर बढ़ा दिया, तो उस कैलकुलेशंस के लिए थोड़ा सा मुश्किल जरूर रहा कि इमीडिएटली जो इफेक्ट है वो वही इफेक्ट है। बट आगे के लॉन्ग टर्म प्रपोजिशंस में अगर हम बात करें तो डेफिनेटली ये कोई इफेक्ट नहीं करेगा, because जो नंबर्स हमारे निकल के आ रहे हैं, अगर ओवरऑल पूरा एनवायरनमेंट एक्सक्लूड देखा जाए तो नंबर्स काफी अच्छे हैं in the term means of companies के भी, और जो हमारे इकोनॉमिक के भी नंबर्स हैं वो काफी स्ट्रांग आ रहे हैं। तो उस प्रपोजिशन पे बहुत स्ट्रांगली कुछ डिवाइस आ जाए या फिर हमारे कोई प्रॉफिट बुकिंग आ जाए, उसके चांसेस थोड़े से कम है। रही बात अगर बाजार की हम बात करें Nifty की, जैसे हम पहले भी बोल रहे हैं 19,720 750 का एक लेवल है जो बहुत स्ट्रांग हर्डल है। जब तक वो क्रॉस नहीं करता एक रेंज बाउंड में रहने वाला है बाजार। 19,250 से लेकर 19,600 670 का एक रेंज रहेगा, इसी में ही बाजार ट्रेवल करेगा।
ठीक है, तो बाजार की रेंज <clears throat> बता दिया आपको गिरीश जी ने, लेकिन टीवीएस श्री चक्र एबिडा के जो आंकड़े हैं बहुत अच्छे हैं क्योंकि कामकाजी मुनाफा 31 करोड़ से बढ़कर 61 करोड़ पर ऑलमोस्ट डबल हो गया है। और अच्छी चीज ये है कि घाटे से मुनाफे में ये कंपनी आई है। टीवीएस ग्रुप की एक कंपनी टीवीएस लॉजिस्टिक्स का आज हम देख रहे हैं कि आईपीओ भी खुल गया है टीवीएस सप्लाई चेन का। और टीवीएस श्री चक्र के नतीजे अच्छे, साढ़े तीन परसेंट ये शेयर ऊपर है, मार्जिन डबल, एबिटा डबल, घाटे से मुनाफे का आंकड़ा, तो तीनों तीनों पैरामीटर पर अच्छे नंबर हैं। और आय हालांकि हम देख रहे हैं कि थोड़ा सा वहां पर डिप जरूर है। गिरीश जी, टीवीएस श्री चक्र, आ, क्योंकि हमने देखा है कि ये शेयर ढाई हजार रुपए के आसपास गया, वहां से एक ब्रीदर लेके तीन हजार रुपए का सफर तय किया, आगे आपको राह कैसी दिख रही है, नतीजे कैसे लग रहे हैं आपको?
देखिए, टीवीएस चक्र की अगर हम बात करें तो ओवरऑल रिजल्ट्स काफी पॉजिटिव रहे हैं। अगर हम लास्ट के तीनों क्वार्टर्स के रिजल्ट्स की भी प्रपोजिशन में बात करें तो रिजल्ट्स धीरे-धीरे इंप्रूव भी हैं, क्योंकि कंपनी ने अपने आउटपुट्स को इंप्रूव करना शुरू करा है। तो ऑब्वियसली आज हम ये जरूर नहीं बोल सकते कि जो इसका हाई था वो जस्ट इमीडिएटली क्रॉस कर देगा, बट हाँ, एक अच्छी ब्रेटेंस जो तैयार हो गई है। अगर मार्जिन को भी देखा जाए तो मार्जिन भी काफी इंप्रूव हुए हैं, 4.2% से लेकर 8.2% ईयर ऑन ईयर बेसिस पे काफी अच्छा मार्जिन इंप्रूव करा है इन्होंने। तो स्लोली अगर किसी के पास होल्ड रखा हुआ है ये स्टॉक तो डेफिनेटली उसको होल्ड ही रहने देना चाहिए। एंड फ्रेश एंट्रीज आज के डेट पे तो ऑब्वियसली नहीं होगी क्योंकि स्टॉक काफी ऑलरेडी चल चुका है। तो अगर कहीं नीचे के लेवल्स पे अगर मिलता है तो डेफिनेटली एंट्री कर सकते हैं। अच्छा स्ट्रॉन्ग बिल्टअप है स्टॉक का तो डेफिनेटली कैरी कर सकते हैं।
ठीक है, कैरी इसको कर सकते हैं। टीवीएस श्री चक्र चार परसेंट के आसपास की तेजी होगी, लेकिन मिड डे मार्केट में क्योंकि दिन के बीचों बीच हम खड़े हैं।